हमास प्रमुख इस्माइल हानिया की हत्या हो गई हानिया को पिछले साल 7 अक्टुबर को इसराइल में वो एक घातक हमले का मास्टर माइन बताया जाता है वाले वक्त में हमास, हिजबुला और इरान की इस घटना पर क्या पृतिप्रिया रहती है भारत एट नाइन देख रहे हैं और आपके साथ मैहू का जो उनराय आज वेस्विक स्थर पर एक बहुती बड़ी घटना सामनी आई है दरसल इरान में मौझूदा हमास प्रमुख इस्माइल हानिया की हत्या हो गई हमास ने इस घटना के लिए सीधे इसराइल को दोशी ठहराया है हानिया को पिछले साल साथ अक्टूबर को इसराइल में हुए घातक हमले का मास्टर माइन बताया जाता है कहा जा रहा है कि इसराइल ने इसका बदला ले लिया हानिया की हत्या एरान में एक मिसाइल हमले में हुई है एरान की सेना एरान रिवुलिशनरी गार्ड्स ने भी मौत की पुष्टी कर दी है हमास ने भी इसमाइल हानिया की हत्या की बाद स्विकार की है बीते नौ महीनों से भी जादा के समय से इसराइल और हमास आमने सामने हैं साथ अक्टूबर के हमले के बाद से ही इसराइली सीना ने हमास को निस्त नाबूत करने की ठान ली थी आखरी संगर्ष के दस महीने पूरे होते होते उसने अपने प्रमुख लक्षे को धेर कर दिया इस लड़ाई भी लगबख 40,000 से ज़्यादा आम लोगों की जान जा चुकी है संगर्ष में बीते समय में हमास के कई कमांडर भी धेर हो चुके हैं लेकिन हानिया की मौन संगठन के लिए बड़ा नुकसान है आईए जानते हैं कौन था इसमाइल हानिया इसराईल ने हमास प्रमुख को कैसे मार गिराया हानिया की हत्या हमास के लिए कितना बड़ा जटका है हमास और इसराईल इस घटना पर क्या कह रहे हैं हम जानेंगे सब कुछ आज के अपने शो में मैं हूँ आपके साथ काजो नराय इस्राइल के हमले में मारा गया स्माइल हान्या हमास की राजनीतिक के जड़े इस्लामिक प्रतिरोध अंदोलन हमास का प्रवुक था दरसल 2006 में फलिस्तीन संसद्ये चुनाव हुए थे जिसमें जीत के बाद गाजा इलाके पर हमास का कबजा हुगया आखरी बार वहां चुनाव उसी समय हुए थे हमास का 2007 से गाजा पत्टी पर शाशन है आखरी चुनावों में हमास के जीत के बाद सही संगठन से हानिया का दबदबा बढ़ने लगा था उसे गाजा पत्टी में फलिस्तीन प्रादिकरन का प्रधान मंतरी निक्त किया गया इस दोरान मिश्र से गाजा पत्टी में बाहर से आने वाली चीजों पर भारी कर लगाकर हानिया ने अपनी संपत्ती कई हुना बढ़ा ली थी इसमाईल हानिया फिरहाल कतर में रह रहा था और बताया जाता है कि वहां वो ऐश्यो आराम के जिन्दगी जी रहा था इसराइल पर हुए 7 अक्टूबर के हमले को उसने अपने दफ्तर में टीवी पर देखा था इसराइल पर बीते साल 7 अक्टूबर को हुए हमले के पीछे भी इसमाईल हानिया की एहम भूमिका थी और यही वज़ा थी कि स्माइल हानिया इस्राइली सीना के निशाने पर था इस्माइल हानिया इरान के नम निर्वाचित राज़पती मसूद फिजिक्षियन के शपत ग्रहन समारों में शामिल होने के लिए तहरान पहुंचा था पेजश्कियन के शपत सम्हारों में करीब 70 देशों के निता पहुंचे थे इन निताओं में भारत के केंद्री सड़क परिवहन मंत्री नितिन गड़करी भी शामिल थे पेजिश्कियन के शपत ग्रहन के दौरान की तस्वीरे गडकरी ने अपने एक्स हेंडर पर भी पोस्ट की है इन तस्वीरों में भी स्माइल हानिया नजर आ रहा है हमास के राज़ितिक प्रमुक इस्माइल हानिया के बुदवार 31 जुलाई तड़ के इरान की राजधानी तेहरान में हत्या कर दी गई इसकी जौनकारी हमास के साथ साथ इरानी सीरा ने भी दी है हमास के मताबिक 62 वर्षी हानिया की तेहरान में उस समय हत्या कर दी गए जब वो इरानी राश्पती मसूद पेजिक्ष्टियन के शपत ग्रिंट सम्हारों में शामिल होने के लिगया था तीज जुलाई को रात आठ बजे एरान के सरवोच चनेता अली खेमनेई ने ट्वीट कर जानकारी दी कि उन्होंने स्माइल हानिया से मलाकात की थी इस मलाकात के बाद 31 जुलाई को सुभा हमास प्रमुक खानिया के तेहरान स्थेत उसके आवास पर हत्या कर दी गई टेलिग्राम पर जारी एक बयान में कहा गया कि एक विश्वास घाती यहूदियों के चलते हानिया की मृत्य हो गई बयान के मताबिक हानिया एरान के राजपती के शपत ग्रिंट समारों में शामिल हुआ था वो उत्तरी तेहरान में एक विशेश आवास में ठहरा हुआ था वो एक मिसाइल हमने में मारा गया हजबुला से जुड़े अख़बार अल-मायादीन ने एक अग्याद इरानी अधिकारी का हवाला देते हुए बताए कि हमास नेता की हत्या एरान के भीतर से नहीं बलकि एक देश से दूसरे देश में दागी गई मिसाइल द्वारा हुई है हानिया की हत्या के बारे में एरानी विशेशक्ये ने कहा कि ऐसी हत्याएं भाड़े के सैनी को द्वारा की जाती है हमला एक छोटे मिसाइल के जरीय होता है और सैटलाइट द्वारा चलाया जाता है एरान के इसलामिक रिवलिशनरी गार्ड स्कोल ने हानिया और इसके एक अंगर अक्षक की हत्या के पुष्टी करते वे कहा कि वो इसकी जाच कर रहे है उधर इस्राइली अधिकारियों के ओर से ततकाल को टिपनी नहीं की गए लेकिन वरिश सरकारी अधिकारी अमिहाई एलियाहू ने हानिया की मौत को एक जश्मी की तरह मनाया एलियाहू ने एक्सपर एक पोस्ट में कहा दुनिया को थोड़ा बहतर बनाएगा वहीं Foundation for Defense of Democracies के वरिश सलहकार रिचर्स गोल बोग ने हानिया की हत्या से कुछ घंटे पहले ट्वीट किया कि इस्राइली वायूस से इना आज राथ अपनी शमता का प्रदर्शन करने वाली है हानिया ने अपनी हात्या से गंटे पहले वीडियो संदेश जारी किया था ये बयान इरान के प्रमुक परिटक स्थल मिलाड टावर में थीम पार्की यात्रा के दौरान किया गया हमास प्रमुक ने कहा था कुछ से तहरान में मिलाड टावर तक संदेश इसपस्ट है कि वास्तविक सब बढ़ाएं मानवे मोल्यों से उत्पन हुई है और अक्तपात लूट पार्ट से नहीं असराइली खुफी एजैंसी मुसाइद कि मुखने साथ अक्टूबर के हमले के बाद हानिया को मारने की गस्म खाली थी समले के बाद से ही असराइली हानिया की तलаш कर रघा था इसी साल अप्रेल में फिलिस्तीन एंकलेव में हवाई हमले में हानिया के तीन बेटी और चार पोते मारे गए थे हानिया ने उनकी मौत के बाद कहा था कि हमास इस्राइली दवाब के आगे नहीं जुकेगा कम से कम 2010 से इस्राइल ने इरान के अंदर कतित तौर पर दरजनों हमले किये हैं इन हमलों में सम्वेधन चिल परमानू और सैने अज्डो पर कारवाई साती विशेशक्यों की हत्याई भी शामिल है जुलाई 2020 की बात करें तो इस्राइली हमलों की संख्या बढ़ गई जब मध्य इरान में परमानू सर पर एक बड़ा वस्फोट हुआ जो से कि मारत नस्ट हो गई उसी साल नमंबर में इरान के परमानू कारिकरम के एक प्रमुक अधिकारी मोसेन फक्री जिदाहे की तहरान के पास सड़क किरारे हमले में हत्या कर दी गई पश्यमी और इस्राइली खूफी अजन्सियों को लंबे समय से संदेता की फक्री जादेह ने इरान के गुप्त परमानू हत्यार कारिकरम को बनाया था फक्री जादेह की हत्या के बाद से विभिन ठिकानों पर कई छोटे और बड़े हमले हुए जिन में एक हाई-टेक रिमोर्स अंचालित मशीन गन का अस्तमाल किया था हाला कि इस्राइली ने कभी भी इन में से किसी भी हमली में अपनी सनलिपता नहीं माली उधर इरान ने कई मौकों पर दावा किया कि उसने इस्राइली गुस्पेच को बेनकाब किया और उन्हें नस्ट कर दिया हाला कि इरान ने कभी इस्राइली गुपत अभियानों से जुड़ेठों सबुत पेश नहीं किये इस हमले में दुनिया के दो सबसे ताकतवर देश युद्ध के मुहाने पर आखड़े हुए स्माइल हानिया की हत्या हमास और इरान के लिए किसे जटके से कम नहीं ये हमला सिर्फ स्माइल हानिया पर नहीं हुआ बलकि इरान की संपरपुदा पर भी ये हमला हुआ है और इसका जवाब इraan जरूर देगा बीद्से कुछ महीने पहले जब सीरिया में इraण के सेनेट कानों पर इसराइल ने हमला किया था तब इराण ने भी इसराइल पर अपनी निसाइल दाग दी थी अगर इरान इसराइल के खिलाफ मोचा खोलता है तो अमेरिका भी खोले मन से इसराइल का साथ देने से मजबूर हो जाएगा अब ऐसे में देखना ये है कि आने वाले वक्त में हमास, हिजबुला और इरान की इस घटना पर क्या प्रतिक्रिया रहती है आज के लिए बस अतना ही आप देखते रहे हैं भारत एट नाइन हम मिलेंगे कल तब तक के लिए नमस्कार